हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निशा और मेरी चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं गुजरात की स्पेशल डिश आम रस और पूरी बनाने वाली हूं। तो फ्रेंड्स, अभी आम का सीज़न है वो आ गया है और बहुत ज़्यादा आम है वो बाज़ार में मिल रहा है। तो चलिए आज हम बनाते हैं आम रस और पूरी।
तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं मैंने बहुत अच्छी तरीके से आम रस और पूरी बना दी है। और जो लोग मेरी चैनल में पहली बार है, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और साइड में बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को मिल सके। तो फ्रेंड्स, मैंने आम ले लिए हैं। ये आम है वो मुझे नाम नहीं पता है किस जाति के हैं, लेकिन आप लोग देख के पता कर सकते हैं कि ये किस जाति के हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने आम को अच्छे से धो लिया है और फिर बाद में अच्छे से सारे आम को छील लिया है और छील के आम को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेना है और फिर मिक्सिंग में हमें पीस लेना है फ्रेंड्स। तो अभी तो आम का सीज़न नहीं आया है, पकने का सीज़न नहीं आया है, अभी तो आम है वो अचार बनाने के लायक भी नहीं हुआ है। जो कच्चे आम होते हैं उसकी तो गुठलियाँ भी नहीं जमी है, लेकिन अभी जो ब्रांडेड आम होते हैं, जो कलमी आम होता है, उसका आम का जो ये फ्रूट है वो पक चुका है, वो समय से पहले ही पक चुके होते हैं, तो वो बाज़ार में बिकने के लिए आ जाते हैं। तो ये आम है वो अभी तो महंगा ही मिल रहा है। जो देसी आम होते हैं वो तो अभी पकेंगे, अभी देर है उसको पकने के लिए। तो फ्रेंड्स, मिक्सर जार में मैंने आम को डाल दिया है और आधा ग्लास को मैंने दूध डाल दिया है और दो चम्मच चीनी डाली है और थोड़ा सा वाटर अंदर डाला है। और अब हम अच्छे से मिक्सिंग में चला लेंगे और अच्छा सा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतला नहीं, ऐसा जूस बना लेंगे फ्रेंड्स। तो हमारा जूस है वो बनके रेडी हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रखनी है, ज़्यादा पतला बना देंगे तो वो खाने में अच्छा नहीं लगेगा फ्रेंड्स। तो आप लोगों को ऐसी कंसिस्टेंसी रखनी है जूस की। अब मैं जूस को एक पैन में निकाल लिया है और अब मैं ठंडा होने के लिए अब फ्रिज में रख देती हूँ। और अब पूरी बनाने के लिए मैं आटा गूंद लेती हूँ और आटे में मैंने थोड़ी अजवाइन डाली है और थोड़ा नमक और थोड़ा ऑयल डाला है डाला है मोहन के लिए। अजवाइन हमें पूरी में ज़रूर डालना है फ्रेंड्स, उसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आता है अजवाइन वाला। तो फ्रेंड्स, अभी मैं अच्छे से ये सब सारी चीज़ें डाल के आटा है वो अच्छे से गूंद लेती हूँ। आटा हमें अच्छे से मसल मसल के गूंदना है पूरी के लिए, ताकि पूरी है वो हमारी अच्छे से फूल के तैयार हो जाएंगी। पूरी के लिए हमें आटा अच्छे से गूंदते हैं तो पूरी है हमारी बहुत अच्छी बनती है फ्रेंड्स। तो मैंने आटा है वो अच्छे से लगा लिया है, आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो अब लास्ट में आटा मेरा गूंद गया है, तो थोड़ा सा ऑयल मैं हथेली में लेके अच्छे से लगा लेती हूँ ताकि आटा है वो सॉफ्ट रहे। अभी आटा लगा के मैं आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी ताकि आटा है वो सॉफ्ट हो जाए और सेट हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आटा लगा के मैं एक ये कंटर के नीचे ढक देती हूँ और अब हम आटा है वो आधे घंटे के बाद रेस्ट करके हो गया है। तो अब मैं ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है और पूरी बेलने के लिए ये पूरी मशीन आता है वो मैंने ले लिया है। इस पूरी मशीन में हमारी पूरियाँ है वो बहुत अच्छे तरीके से बन जाती है और फटाफट से भी बन जाती है। और दूसरी तरीके से भी मैं आप लोगों को पूरी बनाना सिखाऊंगी। जिस लोगों के घर में ये पूरी मशीन नहीं होता है वो कैसे पूरी बना सकते हैं वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और अब मैं ये मशीन में थोड़ा सा ऑयल लगा लेती हूँ दोनों साइड में, ताकि जो हमारी अंदर हम ये गुल्ला रखेंगे तो पूरी है वो चिपकेगी नहीं। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने छोटा सा ये आटे का जो गुल्ला है वो मैंने अंदर रख दिया था और ये हमारी पूरी है वो गोल गोल बन के रेडी हो गई है फ्रेंड्स। तो मैं एक थाली भर के जो एक साथ ही पूरी अच्छे से दबा के बना लूँगी, फिर बाद में हमें अच्छे से तेल में डालेंगे। एक साथ तीन तीन पूरियाँ हम ऑयल में डालेंगे तो एक साथ हमारी पूरियाँ है वो फटाफट तल के रेडी हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं मैंने ऑयल में पूरियाँ डाल दी और हमारी पूरियाँ है वो अच्छे से फूलना शुरू हो गई है फ्रेंड्स। तो मैं तीन तीन पूरियाँ ही एक साथ डालूंगी और आप लोग देख सकते हो मेरी पूरियाँ है वो अच्छे से फूल रही है। तो ऐसे करके हमें सारी पूरियों को अच्छे से फ्राई कर लेना है। और आप, आप लोगों को मैं बेलन पे बेल के भी पूरी कैसे बनाते हैं वो भी आप लोगों को दिखाऊंगी फ्रेंड्स। तो आप लोग वीडियो कंटिन्यू देखते रहिएगा तो आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि पूरियाँ है वो जिस लोगों के घर में मशीन नहीं है वो कैसे बेली जाती है। और जा जो झारे में मैंने पूरियाँ जो तली हुई है वो निकाल ली और ऐसे ही मैंने ऊपर रखा है ताकि ऑयल है वो हमारा नीचे टपक जाए। और ऊपर रख के ही मैं दूसरी पूरियाँ अंदर डाल रही हूँ ताकि हमारा ऑयल है वो जो निकाली पूरियाँ है वो अच्छे से निकल जाए। और अब देखिए मैं सारी पूरियों को अच्छे से दबा दबा के, आधी पूरियों को मैं दबा के मशीन में बना लूँगी और आधी आप लोगों को दूसरी तरह से बना के दिखाऊंगी। चैनल पे नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो मेरी वीडियो को लाइक और मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा फ्रेंड्स। और आपकी एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है फ्रेंड्स, तो आप लोग ज़रूर से लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर से कीजिएगा फ्रेंड्स। आम का रस और पूरी है वो बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है फ्रेंड्स, और बच्चों को क्या सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद आता है और सीज़न में तो ये खाना ही चाहिए। और अब मैं आपको दूसरी तरीके से पूरियाँ बनाना सिखाती हूँ। पहले हमें रोटी बनाने जैसा बड़ा वाला गुल्ला ले लेना है और उसको एक रोटी जैसा ही बेल लेना है बड़ा। और आटा सूखा मैंने लगा लगा के रोटी बेली है। आप लोग चाहे तो ऑयल लगा के भी रोटी बेल सकते हैं, लेकिन सूखे आटे से बहुत अच्छी तरीके से रोटियां है वो अच्छे से बेल जाती है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने बड़ी रोटी बेल ली है और अब मैं चाकू की हेल्प से उसको दोनों साइड से कट लगा देती हूँ ताकि चार पूरियाँ है वो हमारी बन के रेडी हो जाएगी। और आप लोग देख सकते हैं ये चार पूरियाँ है जो समोसा के टाइप की बन के रेडी हो गई है। इस तरीके से आप लोग पूरियाँ बनाओगे तो दिखने में भी अच्छी लगेगी और थोड़ा शेप में भी आ जाएगी और फटाफट से भी बन के रेडी हो जाएगी, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा। और आप लोग चाहो तो बेलन से छोटा-छोटा जो पूरी होती है गोल गोल वो भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके से आप लोग बनाओगे तो फ्रेंड्स आप लोग मानोगे नहीं, बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है हमारी पूरियाँ और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। और बच्चे भी इस तरीके की इस शेप की पूरियाँ देख के बहुत अच्छे से खा लेंगे। तो आप लोग अपने घर में इस तरीके से भी पूरियाँ बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और ये देखिए ये पूरियाँ भी बहुत अच्छी तरीके से फूल रही है, ये देखिए समोसा जैसी फूल के तैयार हो रही है। बच्चों को हम कोई भी चीज़ एक ही तरीके से बनाकर खिलाते हैं तो वो लोग खाते नहीं हैं और बहुत ज़्यादा नखरे दिखाते हैं, लेकिन हम एक ही चीज़ को डिफरेंट तरीके से बनाकर उन लोगों को खिलाते हैं तो वो लोग बड़े मज़े से खा लेते हैं। और आम रस और पूरी तो उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और फ्रेंड्स जो मैंने फ्रिज में जूस रखा था आम का रस, वो भी ठंडा हो गया है और आम का रस है वो ठंडा ठंडा खाने में ही बहुत मज़ा आता है फ्रेंड्स। तो आप लोग जूस बनाओगे तो पहले फ्रिज में रख दीजिए ठंडा होने के लिए, फिर बाद में खाइएगा। और अब मैं थाली को अच्छे से सजा रही हूँ, डेकोरेशन कर रही हूँ ताकि आप लोगों को दिखने में बहुत अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं मेरी आमरस पूरी बन के रेडी हो गई है। तो आप लोग भी अपने घर में बना के सीज़न में ज़रूर ट्राई कीजिएगा।